Hello everyone, welcome back to Akash Talks. It's a very important video for each and every class 12 students, ठीक है? क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम एक न्यूज़ भी देने वाले हैं, इस चीज को लेके बात भी करने वाले हैं रिगार्डिंग द कैंसिलेशन और conduction of ICSE and CBSE examinations. तो एज पर द कंसर्न पहले यार मैं थोड़ा न्यूज देने वाला हूँ। न्यूज ये है कि cancelling exams unfair to students, teacher file intervention in Supreme Court. सब, सब, सबसे बड़ा बात यह है कि सबको पता है लास्ट वीडियो के अंदर हम ये लेके बात किया था कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ममता शर्मा जी जो एडवोकेट है उन्होंने यार केस फाइल किया था regarding the cancellation of board examinations. उन्होंने ये बोला था कि इस टाइम के दौरान एग्जाम्स लेना बहुत ज्यादा टफ बात है या फिर अच्छा बात नहीं है, ठीक है। बट इसके साथ साथ टीचर फ्रॉम केरला, ठीक है, उन्होंने यार इस चीज के ऊपर, इस पिल के ऊपर ये बोला कि या फिर एक केस किया कि राइट नाउ एग्जाम्स को फुल्ली कैंसिल करना बहुत बड़ा गलत बात है। तुम इधर ये देख सकते हो कि as per the report the math teacher in Kerala has voice concern over the requesting of cancelling examinations, calling it unfair for students. ये स्टूडेंट्स के लिए एकदम अनफेयर है, सही नहीं है। क्यों? उन्होंने इसका रीजन भी दिया कि यार एग्जाम्स को फुल्ली कैंसिल करना नहीं चाहिए। हाँ ऑब्वियसली मैं तुम्हारा मंतव्य लूंगा, तुम्हारा कंसर्न लूंगा, मैं भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू बोलूंगा, तो वीडियो को प्लीज एंड तक देखना एंड प्लीज वीडियो को जरूर शेयर करना। It's a very news oriented authentic video, ठीक है। सो, पहली बात तो यह है कि एग्जाम्स को फुल्ली कैंसिल करना बारहवीं के लिए बहुत हानिकारक है। मेरे को पता है कोविड बहुत ज्यादा फैल गया है, बहुत गंदा बात है, बहुत खराब बात है देश के अंदर, बट फिर भी उनका मानना यह है कि एक इंटरवेंशन दिया है या फिर केस जो फाइल किया था पिल उसके अगेंस्ट कि एग्जाम्स को फुल्ली कैंसिल करना, चाहे सीआईएससी है चाहे सीबीएसई है, इन दोनों boards के लिए बहुत गलत बात है। उन्होंने ये बोला कि अगर एग्जाम्स कैंसिल होते हैं तो स्टूडेंट के लेवल वो भी डिग्निफाइड या फिर वो भी खराब हो जाएगा। स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड मेंटेन करने के लिए एग्जाम्स लेना बहुत भारी मात्रा में इंपॉर्टेंट है। इसके साथ उन्होंने ये भी बोला कि कैंसिल करने से instead of cancelling it is better to find another kind of way through which they can reciprocate or they can take examinations and they can uh, give marks according to that. Means एकदम एग्जाम कैंसिल करने से अच्छा होगा कि कोई अलग सा वे निकाला जाए जिसके दौरान सीबीएसई एंड सीआईएससी एग्जाम्स को ले सके या फिर ले पाए, ठीक है। इसके साथ जो स्टूडेंट का स्टैंडर्ड है वो भी घट जाएगा अगर एग्जाम्स नहीं लिया जाएगा तो। एंड इसके साथ साथ और एक बात है कि दो स्टेट में सबको पता है कि बारहवीं के एग्जाम्स हो गया था स्टेट बोर्ड में, दो स्टेट में, कौन सा कौन सा स्टेट है अगर तुमको पता है, केरला एंड मेरे को कमेंट सेक्शन के अंदर बताना, ठीक है। आ, इसके साथ साथ यार अभी तक इसके ऊपर ना तो सीबीएसई ना सीआईएससी कुछ बात बोला है। एंड सुप्रीम कोर्ट के पास पा, मतलब पास 25 तारीख तक जो समय लिया गया था कि उसके ऊपर डिसीजन लिया जाएगा, अभी पता नहीं कि और कितना नाटक होगा।
Whether exams will be conducted or whether it will be stopped, we don't know till now या फिर till yet yet to know, right? तो अभी बात है कि भैया क्या करना चाहिए। मेरा मुद्दे की बात, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं बोलूंगा, पहले तुम अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताओ नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर, एंड वीडियो को एक लाइक एंड शेयर जरूर करना, एंड चैनल के अंदर अगर नए आ गए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो for this kind of videos, ठीक है। uh, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ऑब्वियसली इसका बात सही है, in teacher means in math sir का बात सही है, मैं मान रहा हूं आप केरला से हैं, आपका बात सही है कि एग्जाम्स कैंसिल करने से स्टूडेंट का स्टैंडर्ड घट जाएगा, या obviously I do agree with his point, but again I am telling student का health matters more than examinations. I think it's a very important and crucial point for each and every student those who are right now watching me, for each and every parents, जो पेरेंट्स भी मेरे को देखते हो या फिर जो स्टूडेंट्स यार जो मेरे भाई बहन हो जो मेरे को देखते हो यार, काफी health is most prior than education, am I right? So मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि और थोड़ा देखा जाए, एंड uh, अभी भी नीट जेईई मेंस मतलब बंद है, ठीक है, ये बात है। तो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। लास्ट डे सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस हुआ, अभी इस केस को, इस फाइल को रोकने के लिए ये और एक व्यक्ति आ गया और एक टीचर आ गया जो इसको रद्द करने के लिए ना कहा कि नहीं एग्जाम को कैंसिल करना नहीं चाहिए। तो बहुत गड़बड़ हो रहा है पूरे मार्केट में, एजुकेशनल मार्केट बोल सकते हो या फिर पूरे देश के अंदर। एंड मेरा बात तो ये है कि पॉइंट काफी सही है, रेलिवेंट है, बट इसके साथ साथ we have to consider corona, it's a very dangerous right now, right? So मैं राइट now अपना एकदम सा पॉइंट ऑफ व्यू कुछ नहीं दे रहा हूं, मैं सब इतना बोला कि हाँ इसका पॉइंट रेलिवेंट है, एंड तुम भी सोचो हाँ रेलिवेंट है, but you have to see the circumstances, you have to see present current situations. And universities के अंदर एडमिशन लेने के लिए एकेडमिशियन भी इसके ऊपर बहुत सारे बात कर रहे हैं, बहुत सारी चर्चा कर रहे हैं। अभी देखने लायक ये है कि क्या होने वाले या फिर क्या होगा या फिर क्या डिसीजन फाइनली लिया जाता है भाई सुप्रीम कोर्ट नेक्स्ट हियरिंग में। तब तक के लिए चलते हैं, see ya, have a very good time, good bye, good night and keep watching Akash Talks. Thank you.